हेलो दोसों सौगत है अपका हिंदी कॉमिक वर्ड में जहापर मैं आज अपके लिए लेकर आया हूँ ब्राइटेस देखा शुरुवादी पार्ट जिसमें हम देखेंगे कि ब्लैकेस नैट के बाद का इवेंट क्या होने वाला है और बच्चे होए सूपर हीरो जा फिर विल अपने पावर्स के साथ लड़ रही थी जिसकी पावर्स थी जनरेट करना और मैनेवरेट करना ग्रीन एनरजी को क्योंकि उसके लेफ्ट हाथ पर एक स्टार हाट बना हुआ है और इसी वज़े से वह उड़ भी सकती है और तभी वहाँ पर उसकी डॉक्टर यानिके नाट पाउंगी जिस पर उसकी डॉक्टर केती है मेरा ये मतलब नहीं था तब वह बताती है मैं अब 100% पर हूँ जब से वाइट रिंग ने मेरे हाथ को हिट किया है और मैं मोगों के क्राश से फिर से वापस आई हूँ तो वह केती है हां मुझे पता है और तब वह आगे काईल क तुम मर गई तब तुमारे फिता तुमारे साथी मर चुके थे किसी भी पैरेंट के लिए अपने चैल को आउट लाए होते हुए देखना आसान बात नहीं होती और वह उसे समझाने लगता है कि जो भी तुमने किया वो तुमने नहीं बलकि नेक्रॉन ने किया था और तु पर एटम और प्रोफेसर स्टेन भी थे और वो एक दूसरी से बात कर रहे थे कि रॉनी को कुछ भी याद नहीं जो कि उसने ब्लैक लैंटन बनकर किया था और वो अभी दूसरी तरफ है इस पर एटम कहता है कि उसे यहाँ पर होना चाहिए था और तभी वहाँ पर रॉनी जाता है और प्रोफेसर स्टेन उससे कहते है कि तुम्हें जेसन से बात करनी चाहिए इस पर वो बताता है कि मैं उसे जानता तक नहीं तो मैं उसे बात क्या करूंगा जिस पर उनका कहना था कि जो भी तुमारे माइन में है वो कह दो और वो उससे आगे मिलने चाहता है और तुमने ये करते वक्त मुझे भी उसमें शामिल कर दिया तब वो कहता है मैं वो नहीं था जैक वो ब्लैक लेंटन फायर स्ट्रोम था जिसने वो किया इस पर वो कहता है तुम चूट बोल रहे हो तुम्हें उसका नाम अभी भी याद है तो उसका नाम कहो और इतना कहते ही वो रॉबी को एक पहुंच करता है लेकिन दोनों मर्ज होकर फायर स्ट्रोम बन जाते है जो कि अब रॉनी रेमन और जैसन रच थे जिनकी पावर्स थी टांस्म्यूट करना इनॉर्गेनिक एटोमिक और मॉलिकिलर मैटर्स को उड़ना और नुकलियर ब्लस्ट क्रियेट करना एनरजी और इंटेंजिबिलिटी और तब ये देखकर डेड मैन वहाँ से टेलिपोर्ट हो जाता है हांदाक की तरफ चाहापर जूनियर ब्लैक एडम अपने लोगों की बीच में से होता हुआ दो पुतलों की तरफ बढ़ता है और ब्लैक एडम बनता है और कहता है मेरी बेहन और उसके पती यहने के मेरे मेंटर टेट एडम उनकी लैंड जोकी प्लेस ओफ ब्यूटी और न्यू बीइंग्स के लिए जाने जाती थी और वो उन दोनों को पुतलों को लेकर उड़ने लगता है और तभी हमें एमोन टोमाज यहने के ओर आईसिस दिखाई जाता है इसके पावर्स थी सुपिरियर स्ट्रेंथ, स्पीड, उड़ना, फिजिकल और मैजिकल इनवर्नेबिलिटीज दुसरी तरफ हैंक हॉल यहने के हॉक जो की अवतार था वॉर का इसके पावर्स थी एनास्ट वीजन, एजिलिटी, स्ट्रेंथ, बॉड़ी डेंसिटी और हिलिंग फेक्टर वो कुछ आर्म डीरर से लड़ रहा था और उन्हें मारने के बाद वो वहाँ पर प्लास्ट कर देता है और यह सब देखकर दव से कहती है हमारी पावर्स जो की हमें मिस्टेरिस वोईस से मिली है वो हमें एक साब करती है हॉक और इस लाइट की वज़े से हम कनेक्टेड है जिस पर हॉक कहता है तुम एक्जैटली गलत हो क्योंकि हम दोनों ही ऑपोजिट है हम कनेक्टेड नहीं है और तुम इस पॉइंट को कभी भी साबित नहीं कर सकती हम डिफरन डायरेक्शन के तयार था यह वो जगह थी जहापर ग्रीन एरो का होम टाउन था जो कि अब बॉम अटेक की वज़े से पूरी तरह से शमशान बन चुका था और इसे देखते ही बाकी सोयल अपने हाथ में लेते हो वो कहता है यह राट की भी राट बन चुकी है और तबी रिंग उसे कहती ह बॉस्टन ब्रेंड आफ अर्थ मेरी मदद करो और तब उसे आने वाले कुछ इवेंट्स दिखाई जाते हैं इसमें से कुछ बहुती ढरावने और कुछ व्यादी आश्चरे जनक थे और वो रिंग उससे बार बार के रही थी कि मेरी मदद करो और तबी जैसे ही वो अपन चाहते क्या हो और वो उस रिंग को अपने उंगली से दो फेकने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो रिंग कह रही थी बॉस्टन ब्रेंड आफ पर मेरी मदद करो मेरी मदद करो फिर से जीने में दूस्ती तरह हम देखते हैं सिलवर सिटी में नियू मेक्सिको में अभी भी वो लाइट लैंटन उसी गड़े में थी चाहाँ पर ब्लाकेस नाइट के लास्ट इवेंट में हमने देखी थी और लोग उसके आसपास जाने की कोशिश तो कर रहे थे लेकिन वो खुदका प्रोटेक्शन कर रही थी और तभी हम देखते हैं सेनिस्ट्रों को जो कि अपन कोई वीडियो पसंद आए तो भी मुझे कमेंट करें ताकि मैं इसके अगला पार भी ला सकूँ तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फ्रेंड्स एंच्वाद लाइफ धन्यवाद और चैहिंद